आज से पूरे देश में शारदिय नवरातर की शुरुआत हो गए। जगा जगा दुर्गा पूजा के पंडाल सजाए जा रहे हैं। देवी दुर्गा की आरात्ना हो रही है। लेकिन बंगला देश में कट्रपंथियों ने दुर्गा पूजा पर पाबंदी लगा दिये। बंगला देश में मा दुर्गा की मूर्तियां तोड़ी जा रही है। कट्रपंथियों ने हिंदूों को दुर्गा पंडाल लगाने पर अंजाम भुकतनी की धम की दिये। की दी थी कि अगर पूजा पंडा लगाना है तो पांश लाख टका टैक्स देना होगा अगर पैसा दिये बगएर पंडा लगाया मूर्ति स्थापित की तो अंजाम बुरा होगा आयोजन समीटियां पैसा नहीं दे पाईं लेकिन आयोजन समीटियों ने कई शहरों में चुपके चुपके मंदिर में स्थापित करने के लिए दुर्गा की प्रतिमाएं बनवाई इसके खबर कट्रपंतियों को लग गई और इसके बाद मूर्तिया बनाने वालों पर हमले किये गए बंगला देश के किशोर गंज, कोमिला और नरेल जिलो में माद दुर्गा की प्रतिमाएं खंडिक की गई और कट्रपंति मुसल्मानों ने देवी मा की टूटी हुँ मूर्तियों के वीडियो सोशल मीडिया पर अपलोड करके हिंदू समाज को धंकिया दे इसी तरह किशोर गंज की सदर तहसिल में भी मुसलिम कट्रपंतियों ने दुर्गा पूजा के तैयारें में बादा डारी माद दुर्गा की प्रतिमाव को खंड गुपिन ऐसी एक और घटना बंग्लादेश के नेरेल जिले में भूई नेरेल की मीरा पाड़ा सर्व जने दुर्गा मंदिर में दुर्गा पूजा के तैयारें चल रही थी अभी मूर्टियों को रगने का काम बाकी था कि मुस्लिम कट्रपंचों ने वहां पहुँच का मूर्तिया तोड़ डाली और आयोचोकों को दुर्गा पूजा से बाद आने की धंकी दे बंगलादेश के हिंदों के लिए दुर्गा पूजा साल का सबसे बड़ा जोहर होता है। उस साल बर इसकी तैयारी करते हैं इतजार करते हैं लेकिन नवरातर के पहले दिन दुर्गा पूजा की मौके पर कट्टर पंचों ने देवी मा की मूटने को टोड़ डाला। इससे हिंदों के दुर पर क्या बीती होगी इसका अंदासा लगाया जा सकता है। अब बंगलादेश के हिंदों ने भारत सरकार से मदद के पील की है। मुझे रखता है कि किंद्र सरकार को इस इशू पर बंगलादेश की सरकार के साथ सकती से बात करनी चाहिए। आज जे भी खबराई के बंगलादेश ने भारत, आस्टेलिया, बेल्जिम, पर्सगाल और यूएन से अपने राज़ूतों को वापस पिला लिया है।